डिबाई तहसील में कई किसानों के साथ हो रहे आर्थिक शोषण के खिलाफ भारतीय किसान यूनियन किसान शक्ति ने अन्नदाता के लिए आंदोलन करने और कंधे से कंधा मिलाकर शोषण के खिलाफ तहसील में मंगलवार को एक ज्ञापन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नमित करते हुए संगठन ने किसानों के हित में एसडीएम प्रियंका गोयल डिबाई को ज्ञापन सौंप और शोषण करने में लिप्त भ्रष्ट व्यापारियों तथा संबंधित विभागीय कर्मचारियों द्वारा घोटाले का उल्लेख किया गया। किसानों को पराली जलाने के बजाय कृत्रिम खाद बनाने के बेलर उपकरण में सरकार ने भारी छूट पर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से किसानों की मदद करने के लिए योजना चलाकर राहत देने का कार्य किया, लेकिन किसानों को इस बात की भनक तक नहीं लगने दी गई कि सरकार किसानों को बेलर उपकरण की खरीद पर छूट दे रही है और किसानों को मिलने वाली छूट ट्रैक्टर एजेंसी संचालक एवं संबंधित अधिकारियों की मिलीभगत से करोड़ों का घोटाला कर दिया गया है। ये जानकारी किसान यूनियन के जिलाध्यक्ष गजेंद्र शर्मा ने दी। गजेंद्र शर्मा ने बताया कि किसानों का शोषण बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
आज एसडीएम महोदय को ज्ञापन दिया है। ये क्या प्रकरण है पूरा?
ये डिबाई के दो लोग हैं, एक रंजन गुप्ता, एक शशांक गुप्ता। इन्होंने एक रेलवे रोड पे एक स्वराज के नाम, स्वराज ट्रैक्टर की एजेंसी है, कैलाश ज्ञान ट्रैक्टर्स के नाम से। उस ट्रैक्टर्स एजेंसी पे बहुत बड़ा खेल खेला गया है, किसानों का शोषण किया गया है। भारत सरकार के सहयोग से उत्तर प्रदेश सरकार ने किसानों के लिए कृषि उपकरण दिए थे, जिन पे बहुत बड़े, बड़ी तादाद में 80 परसेंट तक सब्सिडी थी। वहाँ इन लोगों ने जो लोग भूमिहीन थे उनको किसान बनाया, फर्जी उनके आधार कार्ड, पैन कार्ड और खतौनी बनाई गई। उसके बाद जो है उनको कागज़ों में ही तमाम ये उपकरण उपलब्ध कराए गए और सारा पैसा ये स्वयं हड़प गए।
बेलर का क्या गेम है?
बेलर एक ऐसा यंत्र था जो गवर्नमेंट चाहती थी कि किसान जो पराली जलाता है, यदि बेलर किसान को दे दिया जाए तो पराली से मुक्ति पाई जा सकती है और उसकी कॉस्ट है बीस लाख रुपए। तो उस पर सबसे ज़्यादा सब्सिडी गवर्नमेंट ने दी थी, अस्सी परसेंट सब्सिडी दी थी। तो सबसे ज़्यादा जो खेल हुआ है यहाँ, यही सबसे ज़्यादा बड़ा खेल हुआ बेलर। बेलर को जो है तमाम फर्जी किसानों के नाम पे इन्होंने गवर्नमेंट से और कृषि अधिकारियों से मिलके और बैंक मैनेजर, हमने सुना है कि बैंक में बैठ के सात बजे भी किसानों के खाते खुल जाते थे फर्जी नाम से, फर्जी आईडी से, और फर्जी आईडी पे ही खाते खुलने के बाद फर्जी चेक और चेकों पे साइन करके ये ले लिया करते थे उन लोगों से और बाद में वो पैसा अपने खाते में ट्रांसफ़र कर लिया करते थे।
आगे भारतीय किसान यूनियन की क्या रणनीति रहेगी?
भारतीय किसान यूनियन इस प्रकरण को बहुत ऊपर तक ले जाएगी और यदि हमने इनको समय दिया है 16 जनवरी तक का, यदि 16 जनवरी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई तो 16 जनवरी को हम यहाँ अनिश्चितकालीन के लिए धरने पर।